नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। लगता है कॉमेडियन कपिल शर्मा का टाइम इन दिनों कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, तभी तो वो बार बार विवादों में फंसते जा रहे हैं। इस बार कपिल शर्मा अधूरा सच बताकर बॉलीवुड एक्टर अनुपम खेर के निशाने पर आ गए हैं और अनुपम खेर ने कॉमेडियन को सबके सामने ही धो डाला है। यह हर किसी को पता है कि कपिल शर्मा शो इन दिनों विवादों में फंसा हुआ है। हाल ही में the Kashmir file के डायरेक्टर Vivek agnihotri ने कपिल शर्मा पर आरोप लगाया था कि कपिल शर्मा ने अपने शो में the Kashmir files की टीम को बुलाने से इनकार कर दिया। विवेक के इस आरोप के बाद से ही कपिल शर्मा ट्रोल हो रहे हैं और उन्हें बायकॉट करने की मांग भी लगातार उठ रही है। हालांकि इस विवाद के बीच अनुपम खेर का एक वीडियो सामने आया जिसमें अनुपम खेर ने कपिल शर्मा के शो में फिल्म को प्रमोट ना करने की वजह बताई। इस वीडियो को कपिल शर्मा ने सोशल मीडिया पर शेयर किया, जिसके साथ उन्होंने अनुपम खेर को धन्यवाद भी कहा। अनुपम खेर ने कहा कि मुझे कहना होगा कि कपिल की तरफ से मेरे पास फोन आया था। मैंने अपने मैनेजर से कहा कि ये फिल्म बहुत सीरियस है, इसके लिए मैं शो में नहीं जा सकता। कपिल की तरफ से दो महीने पहले ही मेरे पास फोन आया था। मैं इस शो पर इसलिए नहीं गया क्योंकि ये एक फनी शो है। अनुपम खेर के इस खुलासे के बाद कपिल समेत कई लोग सोच रहे थे कि कपिल सच्चे हैं। वहीं अनुपम खेर का ये वीडियो शेयर करते हुए कपिल शर्मा ने कहा कि मेरे खिलाफ लगे सारे इल्जामों को गलत बताने के लिए शुक्रिया पाजी, और उन सभी दोस्तों का भी शुक्रिया जिन्होंने बिना सच जाने मुझे इतना मोहब्बत दिया है। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। आप कपिल के इस थैंक यू वाले ट्वीट पर अनुपम खेर का गुस्सा सामने आया है। दरअसल कपिल के इस थैंक यू वाले ट्वीट पर अनुपम खेर ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और कॉमेडियन को अधूरा सच बताने पर फटकार लगा दी है। अनुपम खेर ने ट्वीट कर लिखा, प्रिय कपिल शर्मा, काश आपने आधा सच नहीं बल्कि पूरा वीडियो पोस्ट किया होता। सारी दुनिया जश्न मना रही है, आज की रात तुम भी मनाओ। हमेशा प्यार और प्रार्थना। बता दें कि टीवी चैनल पर बात करते हुए अनुपम खेर ने अपने बारे में बताया था कि उन्हें दो बार फोन आए, लेकिन वो खुद ही शो पर नहीं गए और कपिल ने सिर्फ अनुपम खेर का वीडियो क्लिप शेयर कर आधा सच दुनिया को बताया, जबकि कपिल ने जो वीडियो शेयर किया उसमें अनुपम खेर के साथ Vivek agnihotri भी मौजूद थे। उन्होंने भी इस मामले पर अपनी प्रतिक्रिया दी। Vivek agnihotri ने इस मामले पर खुलासा करते हुए बताया कि फिल्म में बड़े स्टार नहीं थे, इसीलिए कपिल ने अपने शो का न्योता अनुपम खेर को तो दिया, लेकिन उन्हें और कश्मीर फाइल्स के बाकी स्टार्स को कपिल की टीम ने अपने शो पर नहीं बुलाया। अब कपिल ने अपने ट्विटर अकाउंट पर वीडियो का वो हिस्सा तो पोस्ट कर दिया जिसमें अनुपम खेर ने खुद शो में जाने से मना कर दिया था, लेकिन उन्होंने Vivek agnihotri वाला बयान पोस्ट नहीं किया और खुद को क्लीन चिट देते हुए अपने आप को सही बताने की कोशिश करने लगे और अनुपम खेर को थैंक यू बोलते हुए कह दिया कि आप सच सामने लेकर आए। लगता है कपिल सोच रहे थे कि उनका ये आधा सच पकड़ा नहीं जाएगा, लेकिन अनुपम खेर ने इसी क्लिप की वजह से कपिल को घेर लिया और उनका आधा सच दुनिया के सामने लाकर रख दिया। बताते चले कि कपिल वैसे ही लोगों के निशाने पर आए हुए हैं, लेकिन आधा अधूरा सच बताकर कपिल ने फिर से मुसीबत मोल ले ली है। वैसे आपका इस खबर पर क्या कुछ कहना हमें कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही अगर आपने the Kashmir files देख ली हो तो कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव जरूर साझा करें।
Performing that as an actor सिर्फ महसूस करना काफ़ी नहीं होता है, बिकॉज आपको एक फ़िल्म के दायरे में एक्टिंग करनी है। तो इस फिल्म के दो पहलू हैं, as an actor and as a person. तो जहाँ तक पर्सन की बात है, आप कितना भी महसूस कर लो, अगर वो एक्टर अच्छा नहीं है तो वो पर्दे पर उस दर्द को, उस तकलीफ़ को नहीं ला सकता है। महसूस तो हम सब लोग करते हैं, हम सब लोग दुख महसूस करते हैं, हम तकलीफ़ महसूस करते हैं, खुशी महसूस करते हैं, हंसते हैं, रोते हैं, but everybody can't act it out. It's a job of an actor to do that. So I want to separate two issues over here. One is that just because I'm a Kashmiri Pandit does not mean that I will be able to portray that pain brilliantly unless I can project what I'm feeling. Uh, जब विवेक ने मुझे ये, मुझे पता लगा कि वो ये फिल्म कर रहे हैं और उन्होंने मुझे ये रोल दिया, और सबसे पहली बात जो इन्होंने मुझे बोली कि मैंने कहा इस कैरेक्टर का नाम क्या रखा है, तो इन्होंने कहा पुष्करनाथ। ना, पुष्करनाथ मेरे पिताजी का नाम है, मेरे अपने पिताजी का। तो एंड हम जब देहरादून पहुँचे इसकी शूटिंग करने के लिए, तो मिथुन जी और पुनीत और दर्शन ऑलरेडी शूटिंग कर रहे थे। अलग से एक फिल्म का माहौल ही कुछ अलग था, ऐसा लग रहा था कि कुछ बहुत ही इम्पॉर्टेंट फिल्म बन रही है, क्या हो रहा है, क्या सिचुएशन है। हम तो बाहर से आए थे, फ्लाइट से ऐड किए थे, रास्ते में खाना वाना खा के गए थे। And then it dawned on me what it is to be playing Pushkarnath, a simple normal human being जिसको कोई दुनिया की ऐसी चीज़ों का पता नहीं है। I was representing a normal Kashmiri Pandit from Kashmir, which my father represented very well. And then it was difficult to do that role because how do I separate the emotions of Anupam Kher from the emotions of actor Anupam Kher? What is real and what is acting? So from that point of view, it was one of the most difficult roles. Uh, he, he gets dementia, he does not know what is happening, he has to, and on top of it, I was uh, doing scenes with Darshan, who was not on the same wavelength as a character of Pushkarnath. So it was a difficult uh, job. Plus कहानी वो थी जो मैं सुन चुका था अपने रिश्तेदारों से, करीबी रिश्तेदारों से, मेरे मामा से, मेरी माँ से, और हम सब वो अंडर द रग उसको जब छुपाते हैं ना, जब तकलीफ बहुत ज़्यादा होती है तो उसको दबा के रखते हैं। That's why it turns into depression.
But I am so happy that Vivek, you and Pallavi, you made this film because आप लोग तो बहुत सारी चीज़ों से जूझते हैं एज जर्नलिस्ट, बट uh, इस कमरे की खामोशी बताती है कि आज आपको भी कहीं तो झटका लगा है। And that is the biggest achievement I will say of the film, because when pain reaches other people, then half the job is done. So I think this is what this film has done.
Thank you so much sir, thank you so much. Vivek sir, this one's for you. मैं आपसे जानना चाहूँगा, जनरली क्या होता है, फिल्म आने वाली होती है, बहुत हल्ला गुल्ला मचाया जाता है, मार्केटिंग होती है, प्रमोशंस होते हैं। ये यदा कदा ही देखने को मिलता है कि जब फिल्म का ट्रेलर आ चुका है, लोग खुद से उसको रिव्यू कर रहे हैं, लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं, ऑर्गेनिक रीच जो कहा जाता है। प्लीज़ मेरे को उसके ऊपर थोड़ा बताइए, because I know you would not want to talk about that कि ठीक है यार सही जगह जा रही है चीज़, बट नहीं, ऑर्गेनिक रीच और जिस तरह से इसको लोगों ने एक्सेप्ट किया है उसके ऊपर प्लीज़ बोलिए कुछ।
Um, सच बोलूं कि डिप्लोमेटिकली बोलूं, देखिए ऑर्गेनिक रीच, ऑफ कोर्स मैं मीडिया का स्टूडेंट हूँ, मैंने कम्युनिकेशन में ही पढ़ा है, one of the best institutes in the world.
बिल्कुल सच बोलना है सर।
तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, एक होता है ऑर्गेनिक रीच जो लोग खुद एक दूसरे तक पहुंचाते हैं मैसेजिंग, और दूसरा होता है एक hyped up reach, you know, जहाँ आप इतनी ज़्यादा हाइप क्रिएट कर दें, इतनी हाइप क्रिएट कर दें कि लोग एक इवेंट बन जाए और मजबूरी में लोग कहें भाई हमें तो इस इवेंट का पार्ट होना चाहे वो अच्छा हो चाहे बुरा हो। तो साल में पाँच छः फिल्में इंडिया में रिलीज़ होती हैं, छः सात आठ मैं कहूँगा, जो लोगों ने डिसाइड कर लिया कि वो चाहे 2024 में आए चाहे 2026 में आए, ये एक बहुत बड़ा इवेंट होगा, हमें इसका पार्ट बनना है। हमारे आसपास भी ऐसी फिल्में आ रही हैं, तीन साल से सारा मीडिया लिखता है कि ये फिल्म तो लोग देखेंगे, यानी मीडिया ने डिसाइड कर लिया घर घर जाके कि उस फिल्म को कौन देखेंगे। अब जब मीडिया ने डिसाइड कर लिया तो लोगों तक वो बात पहुंची जाती है। पर मैं जितनी फिल्में बना रहा हूँ अब इन Vivek agnihotri 2.0 में, उसमें इन फिल्मों को हाइप अप करने का स्कोप ही नहीं है, क्योंकि वो इतनी रियल है, इतनी जुड़ी है ज़मीन से, और ऐसा कोई हम हमारे साथ उस तरह के भी स्टार्स और एक पूरा मसल और मैकेनिज़्म काम नहीं करता है हमारे साथ भी जो वो हाइप क्रिएट कर सके। तो हम तो सिर्फ जनता जनार्दन के ही सहारे रह सकते हैं।